नमस्कार दोस्तों, faridabad में जल्द ही चार नए flyover बनने से दिल्ली, कालिंदी कुंज, नोएडा और गाजियाबाद में बिना जाम के सफ़र करना आसान हो जाएगा। faridabad में एतमादपुर से मावई के बीच में चार नए flyover का निर्माण होना है। ये सभी पुल फोर लेन होंगे, जिस पर यातायात बेहद ही स्मूथ चलेगा। इन सभी flyover निर्माण के बाद कालिंदी कुंज दिल्ली से आईएमटी बल्लभगढ़ तक पहुंचने में महज 20 मिनट का समय लगेगा। इन सभी पुलों पर 16 करोड़ रुपए की लागत आने का अनुमान है। दोस्तों, कालिंदी कुंज से सरिता विहार और नोएडा तथा faridabad के बीच आवागमन शानदार हो जाएगा और लाखों लोगों को जाम फ्री यातायात मिल सकेगा। एतमादपुर से मावई के बीच चार स्थानों एतमाद बुढ़िया नाला, मावई faridabad ड्रेन, छांयसा ड्रेन और बुढ़िया नाला पर पुल बने हैं, लेकिन ये सभी एक लेन के हैं, जबकि इस रोड से हजारों लाखों लोग नोएडा दिल्ली आना जाना होता है। पुल संकरा होने से पीक आवर में जाम की स्थिति बनी रहती है। ऐसे में लोगों को faridabad से कालिंदी कुंज पहुंचने में एक घंटे से अधिक का समय लग जाता है। पुल बनने से ये रास्ता करीब 30 मिनट का हो जाएगा। सिंचाई विभाग द्वारा बनाए जाने वाले इन पुलों के बनने के बाद शहरवासी आगरा कैनाल के सहारे कालिंदी कुंज दिल्ली से आईएमटी बल्लभगढ़ महज 30 मिनट में सफ़र पूरा कर सकेंगे। लोगों को जाम से मुक्ति मिल जाएगी। जल्द ही पूरे देश में लोगों को जाम फ्री हाईवे और सुगम यात्रा मिलने लगेगी। केंद्र सरकार के राजमार्ग मंत्रालय ने सुंदर व जाम फ्री राजमार्ग का पूरा जाल फैलाने की योजना पर तेज गति से काम आरंभ कर दिया है। इसके चलते ही अब दिल्ली haryana के रास्ते जयपुर तक बनने वाला हाईवे जल्द ही आम जनता को समर्पित कर दिया जाएगा। संभावना है कि इस हाईवे का काम इसी साल मार्च तक पूरा होने के बाद लोग उस पर आरामदायक सफ़र कर सकेंगे। इस हाईवे का काम समाप्ति की ओर बढ़ रहा है। सरकार का दावा है कि इस हाईवे पर दिल्ली व haryana से जयपुर पहुंचने में मात्र दो से तीन घंटे का समय लगेगा।